नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। जी हां, तथ्य में हम बात करेंगे भारत और रूस के, जी हां, एक मैत्री की, एक ऐसी मैत्री जिसमें दोनों देश मिलकर काम कर रहे हैं। भारत और रूस अपने व्यापारिक संबंधों को मजबूत करने के लिए लगातार प्रयासरत है, प्रयास भी करता रहा है। अब दोनों मित्र देश मिलकर आर्कटिक से गुजरने वाले उत्तरी समुद्री शिपिंग रूट यानी कि नॉर्दर्न सी रूट के इस्तेमाल का विस्तार करने पर विचार कर रहे हैं। रूस की इंटरफैक्स एजेंसी ने बुधवार को इसकी जानकारी देते हुए बताया कि इस विस्तार में प्रसंस्करण सुविधाओं का निर्माण शामिल हो सकता है। समाचार एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक रिपोर्ट में बताया गया है कि रूस के मंत्री एलेक्सी चेकनकोव भारत का दौरा कर रहे हैं और भारतीय अधिकारियों के साथ उनकी बातचीत में रूसी और भारतीय बंदरगाहों यानी पोर्ट्स का उपयोग करके उत्तरी समुद्री मार्ग यानी कि नॉर्थ सी रूट के माध्यम से विश्वसनीय और सुरक्षित परिवहन एक महत्वपूर्ण मुद्दा था। समाचार एजेंसी ने चकुनकोव के एक बयान के हवाले से कहा, हमने यह नोट किया था कि व्लादिवोस्तोक यानी कि रूस का सबसे बड़ा बंदरगाह शहर से भारत में एक कंटेनर पहुंचाने की लागत मॉस्को से एक कंटेनर की शिपिंग की लागत से एक तिहाई कम है। उत्तरी समुद्री रूट को मुख्य शिपिंग लेन बनाना चाहता है रूस। उत्तरी समुद्री रूट को अपना मुख्य शिपिंग लेन बनाना चाहता है, तथ्य जानिए। और उसने यहां इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण के लिए काफी निवेश यानी कि इन्वेस्टमेंट किया है। यह मार्ग रूस की उत्तरी तट रेखा से गुजरता है और पूर्वी एशिया और यूरोप के बीच सबसे छोटा शिपिंग मार्ग है। रूस सर्दियों में इस समुद्री रूट का इस्तेमाल नहीं कर पाता क्योंकि आर्कटिक से गुजरने के कारण यहां बर्फ की मोटी परत जम जाती है। हालांकि ग्लोबल वार्मिंग के कारण आर्कटिक की बर्फ पिघल रही है, मेल्ट हो रही है और समुद्री रास्ते में भी बर्फ की समस्या कम हो रही है। इसे देखते हुए रूस इस साल के अंत तक इस रूट से साल भर शिपिंग शुरू करने की योजना बना रहा है। ukraine पर आक्रमण के बाद बढ़ा है। जी हां, भारत और रूस व्यापार। भारत ने अब तक ukraine पर आक्रमण के लिए रूस की निंदा नहीं की है। युद्ध शुरू होने के बाद दोनों देशों के व्यापार में भारी बढ़ोतरी हुई है। खासकर तेल के मामले में। इसी हफ्ते मंगलवार को रूस के उप प्रधानमंत्री अलेक्जेंडर नोवाक ने कहा कि भारत को निर्यात होने वाले रूसी तेल में पिछले साल की तुलना में 22 गुना 22% वृद्धि यानी कि इंक्रीज हुई है। भारत जो युद्ध से पहले रूस से बेहद कम मात्रा में तेल आयात करता है, अब उसकी शीर्ष तेल आयातक बन गया है। अप्रैल से दिसंबर 2022 के दौरान भारत ने दुनिया भर के तेल उत्पादक देशों से कुल एक दशमलव सत्ताईस अरब बैरल तेल खरीदा था। इसमें से लगभग 19% तेल रूस से आयात किया गया था। जी हां, तो भारत और रूस के प्रगाढ़ होते संबंध कूटनीतिक तौर पर भी और व्यापारिक तौर पर भी। जी हां, तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।